हाय फ्रेंड्स तो आज मैं आप सबके लिए फिर से आ गई हूँ एक नए से ब्लॉग के साथ। तो जैसे कि आप जानते हो इस रविवार को मेरा बेटा का स्कूल छुट्टी है तो इसलिए मैं उसके लिए पिज़्ज़ा बनाने वाली हूँ, बिल्कुल होममेड तरीके से। और हैंडमेड तरीके से फ्रेंड तो एक पिज़्ज़ा जो बनेगा बिल्कुल तवे पे ही बनेगा। इसके लिए कोई लिए मैं कोई ओवन इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, बिल्कुल तवे पे आप गैस पे हो या इंडक्शन पे हो, उस पर आप बना सकते हो। तो घर में जिन जिन के घर में ओवन नहीं है, वो विदाउट ओवन में भी ये पिज़्ज़ा बना सकते हैं। तो चलो फ्रेंड, ये रेसिपी आप लोग को दिखाते हैं। तो इससे पहले मैं बोलना चाहूँगी फ्रेंड आप सबके साथ के और सपोर्ट की वजह से ही मैं आज ये नए ब्लॉग लेकर आई हूँ। तो प्लीज़ प्लीज़ फ्रेंड, ये ब्लॉग में लाइक ज़रूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फ्रेंड्स और फैमिली में और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। मेरे जो बड़े बेटे हैं वो उसको पिज़्ज़ा खाना बहुत ही पसंद है तो मैंने इसलिए मैं मार्केट गई थी उसके लिए कैप्सिकम और जितने सारे चिकन विकन जो लगेगा सब कुछ मैं घर में मेरे अवेलेबल नहीं था तो मैं चीज़ वीज़ सब कुछ खरीद के लेकर आ गई। और आज मैं पिज़्ज़ा बनाने वाली हूँ और कैसे आप डिफरेंट शेप में पिज़्ज़ा दे सकते हो, प्रेजेंट कर सकते हो, वो मैं आज बनाने वाली हूँ।
पूरा ये जो ब्लॉग है इसको अच्छे से देखना फ्रेंड और लाइक ज़रूर करना।
तो चलो फ्रेंड, मिलते हैं ब्लॉग के साथ।
तो फ्रेंड हम पहले से ही बता चुके हैं कि आज हम Pizza vlog बनाने वाले हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमने यहाँ पे चकला और बेलन पहले से ही निकाल के रखा है और हमारा जो डो वो मैं पहले से ही मैरिनेट करके रखी हुई हूँ पिज़्ज़ा के बेस के लिए डो। तो अब पहले हम टॉपिंग के लिए चिकन को सौटे कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ले लिया है, हमने आज मैं इंडक्शन पे बना रही हूँ। तो यहाँ पे हमने तेल ऐड किया करीब दो टीस्पून। अब इसमें हम ऐड करेंगे हंड्रेड ग्राम चिकन को, बोनलेस चिकन को अच्छे से स्ट्रिप में कट कर लिया है हमने। अच्छे से इसको कट करने के बाद अब हम इसको ऐड कर रहे हैं। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हम तो फ्रेंड अब हम इसको सौटे करते हुए थोड़ा सा ढक्कन ढक देंगे। ढक्कन को अच्छे से ढक देने के बाद कुछ समय के बाद फिर से हम इसको ढक्कन खोल के फिर हम इसको अच्छे से चलाते जाएंगे। और इसमें हम अब ऐड किए हैं हमने यहाँ पे ब्लैक पेपर पाउडर। तो इसको अब फिर से हमने यहाँ पे ढक दिया है। देख सकते हो फ्रेंड चिकन हमारा लगभग होने लगा है। तो अब इसको हम निकाल देंगे। तो चलो फ्रेंड अब हमारा जो ये डो है, डो को अच्छे से मसल लेते हैं। हमने एक घंटे पहले से ही हमने ये डो बना के रखा था। तो इस डो को अब हम हाथों से थोड़ा मसलने के बाद इसको हम डिवाइड करेंगे। तो आज जो हम डो।
तो फ्रेंड, अब हम इसको छोटे छोटे पट में बनाने वाले हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड, हमने यहाँ पे डिवाइड कर लिया है हमारा डो को। अब अब अगर आपको ये रेसिपी चाहिए तो आप हमारे चैनल में जाके वहाँ से भी ले सकते हो, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक शेयर कर दूँगी pizza dough की रेसिपी, आप वहाँ से ले सकते हो फ्रेंड। तो देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे मैं थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लेती हूँ पहले। अब इसको, इस डो को मैं अच्छे से शेप दूँगी, राउंड शेप देना है फ्रेंड। तो हाथों से पहले अच्छे से शेप दे रही हूँ मैं यहाँ पे, तो देख सकते हो फ्रेंड। अब इसको अच्छे से चकला के ऊपर रखकर बेलन से हम अच्छे से बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है और बहुत ज़्यादा मोटा मोटा भी नहीं बेलना है फ्रेंड, पराठा से थोड़ा मोटा बेलना है। तो देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे हमारा डो जो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट डो बना है फ्रेंड। टाइट डो नहीं बनाना है, थोड़ा सॉफ्ट डो ही बनाना है। तो देख सकते हो फ्रेंड, ये हमारा बेस, पिज़्ज़ा बेस जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसको हम एक तवे पे ऐड करेंगे। हम यहाँ पे ओवन नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं, तवे पे ही बनाएंगे। तो ये हमारा पिज़्ज़ा का बेस बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम तवे पे थोड़ा तेल ऐड करते हुए अच्छे से इसको ग्रीस कर देंगे। अच्छे से ब्रश के सहायता से इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे पूरे तेल को तवे के ऊपर। तो यहाँ पे हमारा तवा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसके ऊपर हम ऐड कर देंगे ये हमारा पिज़्ज़ा बेस। अब इसको हम एक फॉर्क की मदद से इसमें थोड़ा छोटे-छोटे छेद बना देंगे। तो फ्रेंड, यहाँ पे मैं एक फॉर्क ले ली हूँ और उसको अच्छे से इस बेस को अच्छे से पोक करते जा रही हूँ। इसी तरीके से करना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे पिज़्ज़ा का सॉस जो मैंने पहले से ही बना के रखा था। और ये पिज़्ज़ा का सॉस के रेसिपी भी अगर आपको चाहिए तो इसको भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक शेयर कर दूँगी, अब वहाँ से ले लेना फ्रेंड। तो ये हो गया हमारा पिज़्ज़ा का सॉस, अच्छे से मैं स्प्रेड कर दी हूँ। अब इसमें हम ऐड करेंगे ऑनियन, कटे हुए प्याज हमने यहाँ पे रखा था और कम हमने ऐड किया है। अब हम ऐड करेंगे हमारा फ्राइड चिकन।
चिकन ऐड करने के बाद अब इसमें हम ऐड करेंगे फाइनल टच हमारा चीज़। हमने यहाँ पर मोज़रेला चीज़ ऐड किया है। तो देख सकते हो फ्रेंड, ये ग्रेटर में हम ग्रेट कर रहे हैं चीज़ को। अब चाहे तो स्लाइस, आपके पास ये चीज़ ना हो तो स्लाइस चीज़ भी ऐड करते हुए ये पिज़्ज़ा बना सकते हो फ्रेंड। तो वो स्लाइस चीज़ के साथ मैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग बनाऊंगी। तो आज मैं मोज़रेला चीज़ के साथ बना रही हूँ। देख सकते हो फ्रेंड, ये हो गया हमारा पिज़्ज़ा बिल्कुल पकने के लिए रेडी। तो अब हम इसको ढक्कन से ढककर बिठा देंगे हमारा इंडक्शन के ऊपर। तो हम इसको कम से कम पाँच से सात मिनट के बाद आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड, नेक्स्ट अब और एक डो हमने यहाँ पे ले लिया है। अब इसमें भी थोड़ा सा मैदा डस्ट करते हुए इसको भी अब हम बेल लेंगे। अच्छे से बेल लेना है फ्रेंड। अच्छे से बेलने के बाद अब इसको छोटे छोटा पिज़्ज़ा एक बनाने वाले हैं। अब अगर आपके घर में कोई एक आदमी को सर्व करना चाहते हो या ऐसा छोटा छोटा मार्केट में भी मिलता है, आप शायद देखे होंगे, तो इसी तरीके से आप भी घर में बनाते हो, बनाना चाहते हो, आपके घर पे छोटे छोटे बच्चे हो तो उनके ये डेफिनेटली पसंद आएगा। तो देख सकते हो फ्रेंड, ये मैं यहाँ पे अनियन ऐड कर रही हूँ। अब हम ऐड कर रहे हैं कैप्सिकम, सेम प्रोसेस में ही करना है। और देख सकते हो मैं अब अब हम यहाँ पे चिकन ऐड कर रहे हैं। तो इसी तरीके से एक एक करके सारा इंग्रेडिएंट्स जो है हम ऐड कर देंगे। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं चीज़। तो मेरा जो छोटा बेटा है उसका दिल कर रहा है कि इसके ऊपर वो चीज़ को ग्रेट करे, बट वो इतना छोटा है कि अभी वो ग्रेट नहीं कर पाएगा, उसका हाथ में लग जाएगा, इसलिए मैं नहीं दे रही हूँ उसको। वो मेरे बगल में ही बैठ के देख रहा है सब कुछ। तो ये देख सकते हो, ये हमारा चीज़ बिल्कुल अच्छे से ग्रेट हो चुका है। अब हम ले लेंगे दूसरे तवा जिसमें हमने चिकन बनाया था, वही तवे पे हम ये हमारा जो ये पिज़्ज़ा है इसको हम ऐड कर दिए हैं। अब देख सकते हो, अब इसमें हम इसको अब ढककर इसको भी चार से पाँच मिनट के बीच में ये बिल्कुल पक जाएगा। आपको ये इसके ऊपर की जो ये चीज़ है, चीज़ मेल्ट होने तक ही पकाना है।
और दोस्तों वही सेम टाइम के अकॉर्डिंग ही हमारा पिज़्ज़ा भी, पिज़्ज़ा का जो बेस है वो भी बिल्कुल पक जाएगा। तो चलो फ्रेंड, नेक्स्ट डो है जो उसको हम देखते हैं। जब तक हमारा पिज़्ज़ा बनता है तब तक मैं और एक डो ले ले रही हूँ यहाँ पे और इसको भी पिज़्ज़ा बेस की तरह अच्छे से इसको बेल लेंगे। और ये मैं छोटा सा डो बनाने छोटा सा डो मैंने लेकर इसको थोड़ा पतला ही बेलना है। जैसे पराठे जैसे बेलते हैं वैसे ही बेलना है, थोड़ा पतला बेलना है और इसको भी अच्छे से फॉर्क की मदद से इसको भी अच्छे से पोक कर लेंगे। और देख सकते हो फ्रेंड, ये हमारा चीज़ लगभग मेल्ट होने लगा है और कुछ समय के लिए इसको छोड़ रखेंगे। तो ये जो है हमारा नेक्स्ट पिज़्ज़ा, इसके लिए मैंने यहाँ पे पिज़्ज़ा बेस के ऊपर सॉस लगा दिया है। अब इसको, इसके ऊपर भी हम यहाँ पे चिकन, वही सेम मेथड जो मैंने इंग्रेडिएंट्स लिया है वही सेम चीज़ यहाँ पे भी मैं ऐड करूँगी। देख सकते हो फ्रेंड, अब इसको भी हम थोड़ा पतला ही बेलेंगे क्योंकि अब ये जो पिज़्ज़ा बनाने वाले हैं ये थोड़ा अलग सा है। ये यहाँ पे प्याज, कैप्सिकम और चिकन मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। अब इसमें जो बक, बाकी बचा हमारा जो चीज़ है उसको हम ऐड कर देंगे। और मैं पहले दो बड़े बड़े पिज़्ज़ा बनाने वाली थी, फिर मैं सोची कि मेरे घर में दो छोटे छोटे बच्चे हैं, उनके लिए डिफरेंट प्रेजेंटेशन देती हूँ, उनके सामने खाना परोसती हूँ। इसके लिए मैं यहाँ पे छोटे छोटे साइज़ में पिज़्ज़ा बना रही थी बनाया। इसलिए मुझे चीज़ फिर से निकालना पड़ेगा थोड़ा और और भी एक डो बचा है। तो देख सकते हो ये मैंने पिज़्ज़ा का जो बेस है एक साइड से दूसरे साइड में फोल्ड करते हुए बिल्कुल समोसे की तरह इसको मैं फोल्ड कर दी हूँ। देख सकते हो फ्रेंड, ये देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। और इसी तरीके से इसको भी मैं एक तवे पे तेल ग्रीस करते हुए इसको भी मैं उसी तरीके से सेम प्रोसेस से बनाऊँगी। तो देख सकते हो फ्रेंड, ये हमारा पिज़्ज़ा बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसको मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में। और हमारा जो नेक्स्ट छोटा सा जो छोटू वाला पिज़्ज़ा मैंने बनाया था उसको मैं अब बिठाऊँगी। इसको चार से पाँच मिनट के अंदर ही ये हमारा बिल्कुल पक जाएगा। तो देख सकते हो फ्रेंड, वही सेम तवे पे मैं ये जो हमारा स्टैप्ड पिज़्ज़ा है, स्टैप्ड पिज़्ज़ा हमने यहाँ पे ऐड किया है। तो हमारा ये जो पिज़्ज़ा देख सकते हो फ्रेंड, धीरे धीरे फूलने लगा है और बेस थोड़ा थोड़ा करके फूलने लगा है। इसी तरीके से ये पक जाएगा। तो अभी हमारा तवे पे और भी थोड़ा स्पेस बचा हुआ है तो उसमें मैं छोटू सा फिर से एक पिज़्ज़ा बना रही हूँ। ये मैंने और एक बेस ऐड कर दिया है, उसको भी मैं पोक करते हुए सेम मेथड से यहाँ पे मैं करूँगी। वही सेम मेथड यहाँ पे भी इस्तेमाल करूँगी। देख सकते हो वही मैं पोक कर रही हूँ फॉर्क के मदद से। अब इसमें हम ऐड करेंगे हमारा pizza sauce. Pizza sauce अच्छे से ऐड करने के बाद और ये जो pizza sauce की रेसिपी है फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, बिल्कुल इजी तरीके से है, आपको कोई ऑरिगेनो कुछ भी नहीं चाहिए। तो आप सिर्फ ये इस टाइप का रेसिपी अगर चाहिए आपको तो आप मेरे चैनल को फॉलो कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। और इसी तरीके से बहुत ही अच्छा अच्छा नुस्खा वाला जो रेसिपी है वो आपको कम इंग्रेडिएंट से अच्छा खाना अब तक पहुंचेगा फ्रेंड। अब एक सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे मैंने सारा इसके ऊपर जितना सारा टॉपिंग था वो मैं ऐड कर दी हूँ। अच्छे से ऐड कर देने के बाद अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा, फिर से इसके ऊपर हम ऐड करेंगे पिज़्ज़ा का सॉस। तो ये हो गया और एक टाइप्स ऑफ पिज़्ज़ा। तो इसमें अब हम ऐड करेंगे चीज़। तो हमको और एक चीज़ फ्रिज के अंदर से निकालना है। तो अभी तक मैंने निकाला नहीं है, मेरे हाथ कॉन्टीन्यूसली चल रहा है क्योंकि मैं आज टोटल फोर पिज़्ज़ा बनाई हूँ। तो देख सकते हो साइज़ में बहुत छोटा छोटा ही है, जो कि मेरे बेटे को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। वो पिज़्ज़ा खाना बहुत पसंद करता है, इसलिए मैं उसके उसके लिए ही सिर्फ ये पिज़्ज़ा बनाई हूँ। तो देख सक, बना रही हूँ, तो देख सकते हो फ्रेंड। अब इसके ऊपर हम चीज़ ऐड करेंगे। तो हम तो देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे मैंने पिज़्ज़ा के ऊपर वही चीज़, मोज़रेला चीज़ मैंने यहाँ पे ग्रेट कर दिया है। अब इसके ऊपर हम सेम तरीके से ढककर इसको भी हम चार से पाँच मिनट के अंदर ये पक जाएगा।
और फ्रेंड, इसमें जो ये स्टफ्ड पिज़्ज़ा है, इसको दोनों साइड से पलटते हुए हमको पकाना है सेम टाइम पे। तो चलो फ्रेंड, हमारा जो छोटू पिज़्ज़ा मैंने एक सिंगल जो ऐड किया था उसको देखते हैं कैसा बना वो।
तो देख सकते हो फ्रेंड, ये हमारा जो पिज़्ज़ा है इसके ऊपर के चीज़ थोड़ा गलना बाकी है। अब इसको ढक देंगे। और हमारा पिज़्ज़ा का जो बेस है यानी ब्रेड ब्रेड बिल्कुल पक चुका है। इसका नीचे का जो पिज़्ज़ा का रोटी है वो बिल्कुल पक चुका है। तो, तो फ्रेंड देख सकते हो ये जो हमारा पिज़्ज़ा है, छोटू पिज़्ज़ा, ये भी लगभग होने वाला है। तो इसको कुछ समय के लिए मैं कुछ समय के लिए हम ढक देंगे। तो देख सकते हो ये हमारा स्टफ्ड पिज़्ज़ा और छोटू और एक छोटू पिज़्ज़ा जिसको हम बनाने वाले हैं। तो इसको भी हम ढककर कुछ समय के लिए चार से पाँच मिनट के अंदर ये भी पक जाएगा। और तो देख सकते हो ये जो हमारा फर्स्ट पिज़्ज़ा, ये मैं ढक कर के रखी हुई हूँ ताकि गर्म रहे। ये हमारा छोटू पिज़्ज़ा भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम दोनों पिज़्ज़ा को एक साथ ही सर्व कर देंगे, एक बड़ा पिज़्ज़ा और एक उसके साथ एक छोटू पिज़्ज़ा। तो, तो चलो फ्रेंड, ये एक साथ मैं सर्व कर रही हूँ, थोड़ा ज़्यादा गर्म है। तो अब देख सकते हो कितना अच्छा फुला हुआ है हमारा पिज़्ज़ा का बेस जो हम बनाए थे।
तो एक साथ हमारा दो पिज़्ज़ा बिल्कुल आ, मैं यहाँ पे सर्व कर रही हूँ। तो देख सकते हो एक बड़ा पिज़्ज़ा है और एक छोटू पिज़्ज़ा है। तो इसको अब हम कट करेंगे। ये थोड़ा गर्म है फ्रेंड, थोड़ा बच्चे को खाना, बच्चे खा नहीं पाएँगे, इतना गर्म है। तो अभी ये जो फर्स्ट वाला पिज़्ज़ा है इसको अब हम पहले कट करेंगे। चिकन पिज़्ज़ा बिल्कुल तवे पे ही बनाया हुआ है। तो अभी इसी तरीके से बनाएँ और ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में ज़रूर बताएँ कि कैसे बना हमारा ये पिज़्ज़ा। और देख सकते हो फ्रेंड, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनता है। हमारे घर में तो सब बहुत ही ज़्यादा एंजॉय करते हैं।
अब फ्रेंड हमने यहाँ पे पिज़्ज़ा को कट करने के बाद मेरे दो बेटे को मैंने यहाँ पे दिया है।
ये मेरे छोटा बेटा, ये मेरा छोटा बेटा है और उसके बगल में मेरा बड़ा बेटा बैठा है। दोनों पिज़्ज़ा खा रहे हैं। तो इन लोग, ये लोग बोल रहे हैं पिज़्ज़ा बहुत ही यम्मी बना है, बहुत ही मज़ेदार बना है और मैं भी एक बार ट्राई करके देखती हूँ। सच में फ्रेंड बहुत ही अच्छा बना है। और ये मेरे बगल में मेरे हस्बैंड बैठे हुए हैं, वो कैमरा कर रहे हैं, तो उनको भी एक बार खिला के देखती हूँ उनको कैसा लग रहा है ये पिज़्ज़ा। तो ट्राई कीजिए,
बहुत ही मज़ेदार है।
उनको भी ये पिज़्ज़ा अच्छा लगा।
आप रेसिपी देखिए, फॉलो कीजिए।
और फ्रेंड अगर आपको हमारा ये ब्लॉग पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। Thanks for watching.